और चोर नहीं हूँ, चोर मुर्गी का हूँ, बकरी का हूँ, भैस का हूँ, लेकिन दफाएं डखैती की लगी हैं सपावरिष्ट नेता आजम खान का बयान मैं मुर्गी चोर हूँ बक्री चोर हूँ बैस चोर हूँ और जब मैं मंतरी और मेरी पत्मी प्रफेसर थी तब हमने शराब की दुकान का गल्ला लूटा था ऐसे आदमी से आप बात कर रहे हैं ये सौभागी है सुन लिए और क्या क कुछ का फराजम खाने अब ये तो बहुत बड़े नेताओं की बाते हैं मेरा तो बहुत चोटा सा इस तरह है मुर्गी चोर हूँ और चोर नहीं हूँ चोर मुर्गी का हूँ बक्री का हूँ भैस का हूँ लेकिन दफाएं ड़केती की लगी है और आपको हैरत होगी एक चौथी बार मीनिस्टो था जिजर सेक्यूरिटी में था मेरी पत्नी एसोशेट प्रोफेसर थे हम दोनों ने मिलकर एक शराब की दुकान लोटी थी और 16,900 रुपया उसके गले से लोटा था एक ऐसे व्यक्ति से आप बात करने आये हैं कि मेरा सोबाग दे एक तरफ तो मै धकर करें साथ मलता है और सभामुखया का कितना साथ मिलता है ऐसी परिस्थते में जब कठिन परिस्थति एर आपके साथ हवा Jesus हजार प्रशार जो आपके साथ गुजरा है या आप लेकर के दोजार चौबिस के अपर चुनाव पर चार होंगे इंडिया के ड़बंदन सामने है और सीधे सीधे वाजबसे ही लड़ाई होने हैं आप इंडिया को रखेंगे किस तरीके से परशान किया जा रहा है ना बज़ बस दोजा सो गिर जाएंगे लोग समझ लेंगे क्या होगा है सर गटवंदन के लिए प्रशार करेंगे मेरी खामोशी ही मेरी जुबा होगी कितनी सीधे सर देख रहे हैं दोजार चौबिस के चुनाव में यूपी में इस बार आप अब मैं आप से कहूंगा कि मैं अंधा ह गूंगा हूं बोल नहीं सकता बहरा हूं सुन नहीं सकता प्रशार में देखे जाएंगे आप इंडिया गटवंदन की तरफ से चौबिस के चुनाव में पता नहीं उस अब में कहा होंगे बाहरे मुझ को ढूंडेंगी नजाने में तहां होंगे